So, hello and welcome back. I am Dr. Rahil Chaudhry, I am Dr. Cataract and Refractive Surgeon. कई दिनों से मेरे पास कुछ इस तरह के पेशेंट्स आ रहे हैं जो मुझे बता रहे हैं कि डॉक साब हमने किसी और हॉस्पिटल में अपना चश्मा हटाने का लेजर ओपरेशन करवाया और हमें ये बोला गया कि जो हम हटा रहे हैं चश्मा ये सबसे लेटेस्ट टिकनोलोजी वेव लाइट प्लस इनोवाइस से हटा रहे हैं लेकिन जब हमने आपकी वीडियो देखी तो जो मशीन आप दिखा रहे हैं हमें वेव लाइट वाली और जिस मशीन पर मेरा उपरेशन हुआ किसी और हॉस्पिटल में ये दौनों मशीने डिफरेंट है तो क्या ऐसा हो सकता है कि इस मशीन के कुछ और मॉडल्स भी अवेलिबल है ऐसे 4-5 पेशेंट्स आ गए मेरे पास और जब मैंने इन सब को चेक करा तो उसमें ये मिला कि इनका वेलिबलाइट प्लस वाला उपरेशन तो हुआ ही नहीं है स्टांडर्ड लेसिक जो 25,000 वाला सबसे बेसिक उपरेशन है वो कर दिया गया है तो आज की वीडियो में मैं आपको थोड़ा सा समझाना चाहता हूँ कि आप कैसे शोर होएं कि आपका वेलिबलाइट प्लस इनोवाइज वाला उपरेशन ही हुआ है और ये जो थोड़ा सा स्क्याम चल रहा है इससे आप कैसे बच सकते हैं तो सबसे पहले आपको समझना है कि वेलाइट प्लस की मशीन एक्जाटली कैसे दिखती है ये मशीन मैंने आपको पहले की वीडियो में भी दिखाई है जब मैं जर्मेनी गया था जब मैं बारसलोना गया था वहाँ पे कॉन्फरेंस थी जहां पे ये मशीन डिस्पले में थी वहाँ पे मैंने आपको ये मशीन दिखाई है और आज मैं आपको हॉस्पिटल में भी दिखा रहता हूँ कैसे दिखती है तो देखिए ये वाली जो मशीन है ये वाली ये है वेवलाइट प्लस इनोवाइस की मशीन अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ दूसरी मशीने कैसे दिखते तक कि थोड़ा सा आइडिया रहे आपको ये जो मशीन है ये सिल्क की मशीन है तो जब हम किसी का चश्मा सिल्क टिकनोलोजी से हटाते हैं तो इस मशीन को यूज करते हैं तो लाचपत में हम लोग लेटेस्ट टिकनोलोजी इस ओफर करते हैं वेवलाइट प्लस इनोवाइस, सिल्क और कॉन्टियूरा तो थोड़ा सा आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि मशीने दिखती कैसे हैं अगें हमें ये समझना है कि जो वेवलाइट वाली टिकनोलोजी है इसकी दो मशीने हैं तो ये वाली जो मशीन है ये ओप्रेशन वाली मशीन है जिससे लेजर निकलता है लेकिन जो मेन ब्रेन है जहां पर हम लोग आर्टिफिशल इंटेलिजन्स रे ट्रेसिंग की हेल्प से 3D अवतार बनाके जो आपकी सारी कैलकूलेशन करते हैं सरजरी के लिए वो दूसरी मशीन है तो अभी मैं आपको वो भी दिखाता हूँ वो मशीन कैसे दिखती है तो वेवलाइट प्लस इनोवाइज की जो प्लानिंग वाली मशीन है जहां पर हम सारी कैलकूलेशन करके निकालते हैं कि फाइनल लेजर पैटन कौन सा हमने यूज करना है वो हम इस मशीन से निकालते हैं तो वेव लाइट प्लस इनोवाईज का दो स्टेफ्स में है, पहली मशीन है जहां पे हम प्लानिंग करते हैं, यह सारा डाटा मेन मशीन में जाता है, जिससे लेजर निकलता है और पेशिंट के चश्मे के नंबर को ठीक करा जाता है, तो अगर आपका हॉस्पिटल में इस प्लस इनोवाईज साइट मैप, तो इस मशीन में अगर चेकिंग हुई है, और जो मैंने आपको ऊपर ओपरेशन थेटे मशीन दिखाई, उसमें आपका ओपरेशन हुआ है, तो एक तरह से शोरिटी है कि आपका वेव लाइट प्लस इनोवाईज आला भी हुआ है, साथी स इनोवाईज की मशीन हैं, एक दिल्ली में है हमारे पास, एक मुंबई में है, एक बैंगलॉर में है, नरायन नितराले में, और दूसरा क्योंकि ये वेव लाइट वाली मशीन सिर्फ एक ही जगा बन रही है, जर्मनी में, आलकॉन की फैक्टरी में, और वहां से पूरे वर जून में आने वाली है, तो सारे पेशेंट्स को मैं थोड़ा सा अवेर करना चाहता हूं, कि अगर आप अपना चश्मा हटवाने का सोच रहे हैं, लेटेस्ट टिकनॉलोजी से सोच रहे हैं, तो अपनी थोरो रिसर्च करके जाएए, रोज मेरे पास पेशेंट्स आ रहे ह है, वो ही वाला उपरेशन आपके लिए हो रहा है